हेलो गाइज, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करता हूं आप मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। आज बात करने वाले हम लोग 79 टेस्ट का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये रहा आपका पहला सवाल। लिखा यदि किसी समकोण त्रिभुज के एक कोण की माप सबसे छोटे कोण की माप से 30 डिग्री अधिक है तो सबसे छोटा कोण पूछा है। समकोण त्रिभुज कुछ इस हालात में देखेंगे आप, ये अगर 90 हो चुका है तो लाजमी है कि एक आपका 30 बनेगा तो एक 60 बनेगा, और ये 30 डिग्री अधिक भी है तो सबसे छोटा कोण क्या बनेगा, 30। ऑप्शन की बात करें सी हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। नेक्स्ट, ये लिख रखा है कि कौन ऐसी संख्या इसमें से जो तीन से विभाज्य है लेकिन नौ से नहीं है। पहले आप इतना ढूंढ लीजिए नौ से विभाज्य वाला कौन कौन इसमें नहीं है, राइट। तो अगर आप देखें तो नौ से कौन कौन नहीं हो सकता, ये तो आपको नौ छः छः बारह ये भी नहीं हो सकता, लेकिन ये तीन से हो सकता है, राइट। तो एक तो ये आपका एक हो गया यहां से। दूसरा अगर इधर से देख ले तो आपका छः और छः बारह, बारह हो गया और आठ सात पंद्रह, तीन से तो हो जाएगा। नौ के बात कर ले तो आठ छः बारह, बारह आठ बीस, बीस और सात सत्ताईस, ये नौ से भी कट जाएगा, इसको नहीं लेना है। नौ अगर बात करें यहाँ पे नौ से कटेगा, छः छः बारह पाँच सत्रह, सत्रह और चार सत्रह चार इक्कीस, हाँ ये भी है जो नौ से नहीं कटेगा, दो हो गया। इसमें बात करें नौ आठ चार बारह और बारह और छः अठारह, ये जो है ना ये नौ से कट जाएगा, नौ से कटने वाला नहीं लेना है। छः तीन नौ, छः तीन नौ, ये भी कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, जो कट जाएगा उसको नहीं लेना है। यहाँ पे देखेंगे छः चार दस, हाँ ये नहीं कटेगा, राइट, ये वाला नहीं कटेगा तो इसको लेंगे। और इसको देख लेते हैं, ये भी आपका नौ से कितना हो जाएगा, आठ पाँच तेरह दो पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस, ये भी नहीं कटेगा, इसको भी लेंगे। एक दो तीन चार गो हो गया, यानी ऑप्शन सी होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। चलिए थर्ड नंबर बात करते हैं। देखिए थर्ड नंबर सवाल जो है ना, ये पाई चार्ट के हिसाब से देखना है हमको क्या पूछा है। रमेश का मासिक आय दे रखा है पैंतालीस हजार है, ठीक है, और यहां लिखा है कि आवास और परिवहन पर उसका कुल मासिक व्यय कितना है। आवास, देखिए ये हो गया घर, और क्या लिखा है परिवहन, परिवहन बोले तो ट्रांसपोर्टेशन यहां से, ठीक। तो ये पच्चीस और दस पैंतीस हो जाएगा। एक बात बताइए, यानी कि अगर ये अपने आप में हंड्रेड परसेंट है तो ये पैंतालीस पे ट्रिपल जीरो का पैंतीस परसेंट अगर हम कर लें तो डबल जीरो से डबल जीरो खत्म हो जाएगा। और अगर आप देखें तो जीरो तो ठोकाएगा, पाँच पच्चे पच्चीस का पाँच हो जाएगा, पाँच चौके बीस और दो बाईस हो जाएगा, तीन पचे पंद्रह का पाँच हो जाएगा, इधर से पाँच और पाँच और दो सात। पूरा कैलकुलेशन मत कीजिए, एक जीरो ठोकिए और देखिए कि पचहत्तर पे एक जीरो कहाँ पे है, तो ऑप्शन नंबर सेकेंड होगा पचहत्तर पे एक जीरो, ठीक है। पूरे काम नहीं करना है।
देन अगर हम बात करें यहाँ पे तो आप देखेंगे लिखा है कि एक वृत्ताकार चाप की त्रिज्या फोर सेंटीमीटर है, केंद्र पर 45 डिग्री का कोण बनाता है तो बने त्रिज्यखंड का परिमाप ज्ञात कीजिए। अगर हम यहाँ पे परिमाप की बात कर रहे हैं, अगर ऐसा कुछ है आपके पास डायग्राम, ये आपका सेंटर हो गया, ये हो गया इसका त्रिज्यखंड, इसका रेडियस दे रखा है चार। पहले यहाँ से हम एल निकाल लेते हैं, ठीक है। तो अगर आप एल निकालेंगे तो क्या होता है आपका, थीटा अपॉन 360 होता है, देन आपका टू पाई आर हो जाएगा। अगर आप इस पे वैल्यू पुट करेंगे तो थीटा मतलब 45, ठीक है, ये रहा 45 अपॉन हो जाएगा 360, ये 2 हो गया, पाई बोले तो बाईस बटे का सात हो जाएगा, और आर बोले तो आपका कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। 45 से काटेंगे कितने बार में, 45 से करेंगे नौ चौके यानी आठ बार में कट जाएगा, ठीक है। जब ये आठ बार में कटेगा तो ये चार और ये चार दूना आठ से आठ खत्म हो जाएगा, यानी यहाँ से आपका बाईस बटा सात हुआ। देखिए यहाँ से आपका बाईस बटा सात हुआ और प्लस में आप क्या करेंगे, इस रेडियस को अगर आप ऐड करेंगे तो चार और चार कितना हो जाएगा, आठ, तो आठ सत्ते छप्पन, छप्पन में बाईस जोड़ेंगे तो आ जाएगा अठहत्तर, यानी इसको सॉल्यूशन करेंगे तो अठहत्तर बटे का सात बनेगा। ऑप्शन फर्स्ट होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। चलिए ये रहा आपका नेक्स्ट, इसमें आपका लिख रखा है कि निम्न में से कौन सी संख्या ग्यारह से विभाज्य है। ग्यारह से विभाज्य का मतलब क्या होता है कि अल्टरनेट नंबर का सम जो होता है उसका जो डिफरेंस होता है, डिफरेंस आपका जीरो या इलेवन का मल्टीपल होना चाहिए। तो देखिए सबसे खूबसूरत है कि आप यहाँ पे अल्टरनेट ऐड कर लेंगे तो एक और छह सात, सात आठ कितना हो गया पंद्रह, ये पंद्रह हो गया, ऊपर से जोड़ लेंगे तीन और एक कितना हो गया चार, ये दोनों का डिफरेंस कितना है ग्यारह, मतलब करेक्ट ऑप्शन है सी, राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट बात करें सिक्स नंबर का, तो सिक्स नंबर में आपका लिख रखा है कि 56 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले एक लंब वृत्तीय बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल 1408 है। बेलन के आधार का व्यास का ज्ञात, मतलब बेलन के आधार का व्यास का ज्ञात करना, मतलब कि डायमीटर पूछ रखा है, सिंपल सी बात है। अगर आप इसका बात करें तो होता है टू पाई आर, ठीक है, एच होता है, और इसका वैल्यू दे रखा है चौदह जीरो आठ। पहली बात ये दो रख लीजिए, पाई बोले तो बाईस बटे का सात हो जाएगा, आर बोले तो आर दे रखा है क्या, नहीं दे रखा है, ऊंचाई दे रखा है छप्पन, बराबर हो जाएगा चौदह जीरो आठ, ठीक है। अगर हम दो से पहले इसको काट लें तो दो से कट जाएगा, दो सत्ते ऐसा हो जाएगा, सात से काट लेते हैं आठ बार में, ठीक है। देन अगर आठ से काट लें इसको, आठ अठाई चौसठ हो जाएगा, फिर से आठ अठाई चौसठ हो जाएगा, बाईस से काट लें बाईस चौ अठासी, यानी जो आर का वैल्यू होगा वो चार बटा कितना, बटा नहीं रहा, सिर्फ चार हो जाएगा। अगर आर का वैल्यू चार है तो लाजमी की डी का वैल्यू कितना होगा, डबल आठ, लेकिन ये बात है सेंटीमीटर में, अगर इसको हम मीटर में चेंज करेंगे तो क्या बनेगा, ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट आंसर।
नेक्स्ट, यहाँ पे आपसे कुछ प्रॉपर्टी पूछ रखा है कि त्रिभुज के गुणों के बारे में सही कथन का चयन करना है। तो सिंपल सी बात है, अगर आप देखेंगे ऑप्शन सी को तो दो भुजाओं का योग होता है ना, वो हमेशा तीसरी भुजा के योग से क्या होता है, अधिक होता है, ठीक है, यानी ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट, इसमें क्या लिखा है, लिखा है सारा एक काम को 18 दिन में पूरा कर सकता है। देखिए ये 18 दिन में, तारा उसी काम को 15 दिन में, ये हो गया 15, ठीक है। अब ये दोनों काम क्या कर लेते हैं, फिलहाल एलसीएम ले लेते हैं। तो 18 और 15 का एलसीएम हो जाएगा 180, इससे 10 बार में लगेगा तो इससे 12 बार में लग जाएगा। लिखा है कि तारा ने 10 दिन तक काम किया, तारा 10 दिन काम करेगा, बताइए अगर 12 के हिसाब से 10 दिन काम करेगा तो 120 काम तो हो गया। अगर 180 काम में 120 काम हो गया, फिलहाल अभी भी आपके पास 60 काम बाकी है और ये काम को आपको इससे करवाना है, इसका कैपेसिटी 10 है, 6 दिन में पूरे काम को कर देगा। ऑप्शन बन जाएगा यहाँ पे फर्स्ट करेक्ट आंसर। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो चलिए ये रहा आपका नेक्स्ट, और यहाँ पे आपका लिख रखा है कि x plus one by x का वैल्यू छह दे रखा है। अगर ये स्क्वायर के फॉर्म में पूछा है तो आपको पता होगा कि सर ये वाले बात को हम एक बार लिख सकते हैं प्लस में और एक बार लिख सकते हैं इसको हम माइनस में। तो प्लस का वैल्यू तो दे रखा है आपके पास छह, माइनस के वैल्यू पता करने के लिए क्या करना होता है कि जो बात यहाँ दे रखा है, ठीक है, याद रखिएगा, माइनस टर्म बनाने के लिए जो बात दे रखा है उसका स्क्वायर करके और चार करना रहता है माइनस। तो भाई साहब इसका हो जाएगा छत्तीस, ठीक है, और छत्तीस में अगर हम चार कर दें तो हो जाएगा बत्तीस, और रूट बत्तीस का मतलब होता है आपका कितना, हाँ, आप कर सकते हैं चार चौके सोलह, यानी कि ये हो जाएगा आपका फोर रूट टू हो जाएगा, चार चौके सोलह दूना बत्तीस, हाँ ठीक है। तो इसका वैल्यू आ गया फोर रूट टू, गुना कर देंगे चार छक चौबीस, यानी चौबीस रूट दो हो जाएगा करेक्ट आंसर। चौबीस रूट दो का मतलब क्या, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, इसको देखिए क्या लिख रखा है इसमें, आपसे पूछा है तृतीय अनुपात। तृतीय अनुपात का मतलब क्या करेंगे, सात बटा तिरसठ बराबर तिरसठ और बटा में मान लेते हैं एक्स हो जाएगा, इससे काट लेंगे नौ बार में, क्रॉस मार दीजिए, नौ तिया सत्ताईस का सात होगा यूनिट डिजिट, जिसमें आपके पास एक लौता ऑप्शन है सेकेंड, और यही है आपका राइट आंसर। नेक्स्ट, ये आपका क्या लिखा है, चालीस पुरुष एक कार्य को, देखिए चालीस पुरुष किसी कार्य को तीस दिन में कर सकते हैं, तो बोला है कि दस पुरुष छोड़ देते हैं, कोई बात नहीं। देखिए अगर 40 पुरुष है तो अभी फिलहाल आपके पास 30 पुरुष बचेंगे, कितना दिन में करेंगे नहीं पता हमको। ये 30 से 30 की कहानी खत्म, डी का वैल्यू 40 आ जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट। ए रहा आपका 12 नंबर जो लिख रखा है आपका, if the cost price of 28 orange ठीक है, equal to the selling price of, देखिए कॉस्ट प्राइस है इसका, इतने का सीपी और 24 का एसपी, ये दोनों बातें आपस में क्या है, बराबर है। काट देते हैं, सात चौ अट्ठाईस, छह चौके चौबीस। हमारा ध्यान रहता है पड़ोसी के घर में, यानी सीपी का वैल्यू छह, एसपी का वैल्यू सात, यानी छह रुपया में खरीद कर सात रुपया में बेचिएगा तो एक रुपया का फायदा होगा। सीपी नीचे होता है, गुना कर देंगे सोलह छक छियानवे और दो बटा तीन बनेगा इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर फर्स्ट, सोलह पूर्णांक दो बटा तीन। चलिए नेक्स्ट, ये रहा आपका तेरह नंबर। ये सवाल देखने से थोड़ा हैवी है, डरना नहीं है। एक बात बताइए, क्या लिख रखा है कि एक चोर एक वस्तु चुराता है और 15 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से वो भाग जाता है। एक पुलिसकर्मी चार मिनट के बाद, ध्यान रखिएगा, चार मिनट के बाद वहां से पीछा करना शुरू करता है। एक बात बताइए, कोई भी आदमी अगर पंद्रह का स्पीड से जाए और चार मिनट, मिनट को बदल देते हैं घंटा में, तो साठ से भाग देंगे, पंद्रह चौके साठ, चार से चार, यानी कि एक किलोमीटर आगे भाग जाएगा। यानी एक किलोमीटर दूर चले जाने के बाद पुलिस इसका पीछा करना शुरू करता है। ठीक है, बाद में फिर लिखा है कि वो 16 मिनट के बाद दोनों के बीच का दूरी कितना हो जाता है, 200 मीटर का अंतर है। एक बात बताइए, अगर यही आदमी फिर से अगर 15 के हिसाब से 16 मिनट चलेगा तो भाई मिनट में आवर चेंज कर दिए, 15 चौके चार चौके, यानी 4 किलोमीटर फिर से दूर चला गया। तो सर 4 किलोमीटर बाद में गया और एक पहले गया था, वो बंदा टोटल 5 किलोमीटर दूर चला गया। 5 किलोमीटर दूर का मतलब होता है सर वो 5000 मीटर चला गया। और बंदा लिखा है कि जब 200 का फासला है, इसका मतलब पुलिस यहां पे खड़ा होगा कितने दूर पर, पुलिस खड़ा होगा आपके पास 4800 मीटर पे। अगर पुलिस 4800 मीटर पे खड़ा है, लेकिन ये कितने मिनट में, 16 मिनट में, तो बताइए अगर 4800 मीटर का डिस्टेंस को तय किया है 16 मिनट में, ये रहा 16 मिनट को अगर हम चेंज कर दें यहाँ पे क्या सेकंड में, तो सर सेकंड में चेंज करने के लिए 60 से क्या करना होता है, गुना, राइट। पहली बात तो सर ये 16 तिया 48, ठीक है, और एक जीरो से एक जीरो और छह से काट देंगे छह पच्चे तीस, ठीक। तो यहां से आपका क्या निकल जाएगा, आ, पच्चे सोलह तिया तीन सौ साठ, हाँ ठीक है। ये आगे आपका ना स्पीड आ जाएगा, लेकिन ये स्पीड किसमें आ जाएगा, ये आ जाएगा स्पीड मीटर पर सेकंड में तीस। अगर यहाँ पे हमारा स्पीड मिल गया तीस मीटर पर सेकंड, किलोमीटर में चेंज करने के लिए क्या करना पड़ता है, तो सर इसको अठारह बटा पांच से करेंगे तो पांच छक तीस, अठारह छक, एक मिनट थोड़ा सा कहीं गड़बड़ है बता दे रहे हैं, एक मिनट रुक जाइए। ये हो गया 500 मीटर, तो इसका मतलब ये हुआ कि पुलिस होगा आपका कितना दूर, पुलिस चला होगा ये 4800 मीटर, और ये 4800 मीटर वो गया होगा, ठीक, कितना मिनट में गया होगा, तो ये बंदा गया होगा वहां पे 16 मिनट चलने के बाद, यानी 16 मिनट में, ठीक है। हम यहां से निकाल सकते हैं इसका क्या, स्पीड निकाल सकते हैं। स्पीड बराबर होता है डिस्टेंस बटा टाइम, और टाइम है हमारे पास 16 मिनट, ठीक तो था। इस मिनट को अगर हमको चेंज करना है सेकेंड में, ठीक है, तो गुना करना होगा किससे, 60 से। तो 60 से करेंगे तो पहले 16 तिया तीन हो गया, और 60 से करेंगे तो पूरे पांच बन रहा है यहाँ पे, ठीक ना, पांच बन रहा है, लेकिन ये पांच क्या था हमारा, हाँ ठीक है, पांच था मीटर। अब इसको किलोमीटर में चेंज करेंगे तो अठारह बटा पांच, ये पांच से पांच खत्म, क्या बच जाएगा अठारह। अब देख लीजिए कि पूरे चार ऑप्शन में कहां पे अठारह का स्पीड है, तो एकलौता ऑप्शन है आपके पास सेकंड। जब एक चीज मिल जाए तो दोबारा अगर ऐसा कहीं ना लगे तो डायरेक्ट रगड़ के निकल लीजिए, पूरे जरूरत नहीं है, सफिशियंट इतना है आपके लिए। अब अगर हम बात करें इस सवाल को, इस सवाल में क्या है कि पहले tan to the power four theta plus tan square theta का वैल्यू वन दे रखा है। आप इस जो टेन दे रखा है, क्या टेन को अगर हम यहाँ पे टेन स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं तो आप बोलेंगे सर यहाँ बच जाएगा क्या, बच जाएगा आपके पास टेन थीटा कॉमन ले लेते हैं तो ये टेन स्क्वायर थीटा प्लस का वन बच जाएगा बराबर वन, ठीक है। क्या इसको हम एक बात तो लिख ही सकते हैं ना, टेन स्क्वायर थीटा इंटू इसको हम लिख सकते हैं सेक स्क्वायर थीटा बराबर वन। जब ये टेन है तो टेन को हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं साइन स्क्वायर थीटा और बटे में लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर थीटा और इसको लिख सकते हैं one by cos square theta बराबर क्या हो जाएगा वन। क्या आपको नहीं लगता कि यहां से फॉर्मूला बन गया कि साइन स्क्वायर थीटा बराबर इतना बात लिखा जा सकता है कि cos to the power four theta? अगर ऐसा लिखा जा सकता है तो देखिए यहां पे क्या है, cos to the power four theta और उसको हम लिख सकते हैं यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा। अगर यहाँ पे हम डाल देते हैं साइन स्क्वायर थीटा तो देखिए sine square theta plus cos square theta का वैल्यू होता है वन, और वन में अगर ग्यारह से गुना करें तो हो जाएगा ग्यारह, यानी ऑप्शन डी करेक्ट है यहाँ पे। इसको समझिएगा, यहाँ पे एक फॉर्मूला आता है, कौन फॉर्मूला आता है, तो यहाँ पे वन प्लस कॉस थीटा बराबर फॉर्मूला निकल कर आता है आपका two cos square theta by two आता है, राइट। अगर इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करें तो ध्यान से समझिएगा, ये पूरा इतना का जो सॉल्यूशन होगा ना, कुछ नहीं करना है। अगर यहाँ पे आठ थीटा है, ध्यान से समझिए, ये आठ थीटा है तो ये पूरे का सॉल्यूशन बन कर निकलेगा टू कॉस ए फोर थीटा बनकर निकलेगा, ठीक है। अब ये पूरे को लाकर इसके साथ इंक्लूड करेंगे ना यहां तक, तो यहां तक अगर इंक्लूड करते हैं तो इसका सॉल्यूशन निकलेगा कॉस, इसको आधा करते चलना है, जो फोर है ना इसको करेंगे हम टू थीटा, और फिर से टू थीटा को लेकर चलेंगे ना तो यहां से लेकर ये पूरे तक आएंगे तो ये टू भी खत्म हो जाएगा और फाइनली बचेगा कॉस थीटा। और ऐसा कहां है आपके पास, तो ऐसा है आपके पास ऑप्शन फर्स्ट में, यही है इसका राइट आंसर, करेक्ट आंसर, ठीक है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट, आगे नेक्स्ट जो आपका सवाल है ए रहा, ठीक है। यहाँ पे क्या करना है, आप देख रहे हैं ये वाला देख के लग रहा होगा sir A square minus B square है और A square minus B square है। इसका मतलब ये होता है कि एक बार इसको जोड़ा जाता है और एक बार इसको क्या करते हैं हम लोग, घटाते हैं। अगर एक बार जोड़ेंगे और एक बार घटाएँगे तो हमको मिलेगा क्या, तो एक बार अगर इसको जोड़ते हैं तो एक बात बताइए, ये हो जाएगा seven point three five plus, ठीक है, एंड इधर से हो जाएगा 2.25, जोड़ दिए। अब एक बार घटा भी देंगे तो घटा देंगे इसको तो ये seven point three five minus हो जाएगा 2.25, और इसके नीचे क्या चल रहा है, इसके नीचे चल रहा है इतनी सी बात, जोड़ेंगे ना तो हो जाएगा सात दो नौ और पाँच पाँच दस हो गया, तीन दो पाँच एक छः, हाँ इतना आ जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद आगे इंटू में उसको अगर घटाते हैं तो दस और पाँच यानी 5.1 हो जाएगा। यहाँ पे आपके पास 0.4 है। देखिए दो पे डेसिमल है, डेसिमल से डेसिमल खत्म, चौबीस चौके छियानवे होता है, चार से गुना करेंगे, चार एकम चार और चार पचे कितना हो जाएगा बीस, यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। सॉरी गाइस थोड़ा तबीयत ठीक नहीं है, चलते हैं आगे। देखिए सत्रह की बात करते हैं। सत्रह में लिखा है कि अविनाश का मासिक वेतन जो है ना पचास हजार है। यहाँ पे ना इसको आसान करने के लिए तीन जीरो हटा ही दीजिए तो ज्यादा बढ़िया होगा। यहाँ से भी ये तीन जीरो हटा दीजिए, हर जगह से ना तीन तीन जीरो हटा दीजिए। अब बताइए अगर ये अविनाश पचास कमाता है और अठारह क्या कर दिया खर्चा, तो पचास कमाकर अठारह खर्चा कर दिया, इसका मतलब अभी भी इसके पास बत्तीस बचा हुआ है। और ये बंदा साठ कमा करके चौबीस, अभी भी इसके पास छत्तीस बचा हुआ है। इसको करेंगे तो आठ देगा, इसको करेंगे तो नौ आएगा। पहले नाम इसका, इसलिए इसका रेशियो उलट जाएगा, नाइन रेशियो एट बनेगा। नाइन रेशियो एट बोले तो ऑप्शन नंबर कौन आएगा, पहले नाम किसका है, अनुपात अविनाश की बचत का, हाँ ठीक है, अविनाश वाला बाद में है तो आठ होगा, यानी कि नाइन रेशियो एट हो जाएगा इसका सही जवाब, ठीक है। कोई दिक्कत है यहां तक? अब चलते हैं हम लोग आगे, ठीक है। ये रहा नेक्स्ट, समझिएगा, लिखा है ए एक काम को आठ घंटा में, बी उसी काम को बारह घंटा में। तो भाई साहब ए रहा आपका ए आठ घंटा, ए रहा क्या बारह घंटा, दोनों का एलसीएम करेंगे क्या बन जाएगा चौबीस। इससे लगाएँगे तीन बार में, इससे लगाएँगे दो बार में, दोनों मिलाकर कितना, तीनों दो कितना हुआ पांच। इस चौबीस में भाग देंगे पांच से, पांच चौके बीस होता है, पांच अठे चालीस होता है, फोर पॉइंट एट बनेगा, यानी ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका राइट आंसर।
इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे 19 नंबर का तो 19 नंबर में पूछा है ना आपका कि 32 और उनसठ, सॉरी उनसठ नहीं, उनहत्तर के बीच में जो भी आपके पास अभाज्य संख्या है ना, वो सबका क्या पूछ रखा है आपसे? औसत। तो 32 के बाद जो आपका नंबर आता है वो आता है कौन? सैंतीस। सैंतीस के बाद कौन? इकतालीस। इसके बाद कौन? तैतालीस। इसके बाद क्या? तैतालीस के बाद सैंतालीस। इसके बाद क्या आता है? तिरपन। तिरपन के बाद क्या आता है? इतना, यानी फिफ्टी नाइन यानी उनसठ। इसके बाद आ जाएगा आपका इकसठ। इकसठ के बाद आ जाएगा आपका सड़सठ, ठीक है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, हाँ ठीक है। अब ये सबको अगर हम जोड़ ले और जोड़ के कितना? आठ है तो आठ से भाग देंगे तो ऊपर जोड़िएगा ना तो सब जोड़ने से आएगा इतना, सही बात। इतना को अगर इतने से भाग कर दे तो आएगा फिफ्टी वन। फिफ्टी वन का मतलब ऑप्शन नंबर सी होगा करेक्ट आंसर, ठीक है। और ये रहा मेरे भाई आज का लास्ट सवाल जो काफी आसान है। देखिए ये जो कॉट लिख रखा है, ये कॉट पी का वैल्यू अगर हम यहाँ से 24 बटा क्या कर दे सात, तो आपको पता है ना कॉट में होता क्या है, तो बी बाई पी होता है। इसका मतलब बेस दे रखा है, परपेंडिकुलर दे रखा है, एक ट्रिपलेट होता है। क्या ट्रिपलेट याद है? सात, चौबीस और पच्चीस का एक ट्रिपलेट चलता है। इसका मतलब ये हुआ कि एच का वैल्यू कौन है? पच्चीस है। हमसे साइन पी पूछा है, भाई साहब साइन पी मतलब ये परपेंडिकुलर, तो साइन थीटा आप मान के चले तो पी बाई होता है एच, पी बोले तो कितना, पी बोले तो सात, एच बोले तो पच्चीस, यानी कि सात बटा पच्चीस होगा करेक्ट आंसर। कहाँ पे है सात बटा पच्चीस? तो सात बटा पच्चीस है आपके पास ऑप्शन डी, और यही है आज का बिल्कुल सही जवाब। तो आज की सेवा समाप्त, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।